हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और आज Translation वर्क शुरू करने से पहले कुछ Grammar वर्क हो जाए तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप बिल्कुल चिंता ना करें, जो भी नियम है, रूल्स है, मैं सभी रूल्स आपको बताऊंगा। सिर्फ आपको इस वीडियो को देखना है और आप भी कहेंगे सर क्या बात है, आपने तो कमाल कर दिया। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Fill in the blanks with can, could और मे। आज का वीडियो कैन से भरना है, कुड से भरना है और मे से भरना है। और कैसे भरना है और किसका प्रयोग कहाँ होगा वो मैं आपको बताऊंगा। So don't worry about this. पापा dash I take the magazine section of the newspaper. क्या मैं समाचार पत्र से जो मैगजीन सेक्शन है उसे ले सकती हूँ? तो यहाँ पर वो क्या मांग रही है अपने पापा से? जी हाँ, परमिशन। और परमिशन में क्या लगता है? कैन का भी यूज कर सकते हैं, मे का भी यूज कर सकते हैं। कैन का प्रयोग हम इनफॉर्मल तरीके से दोस्तों यारों में कर सकते हैं, लेकिन मे का प्रयोग जो है ज़्यादातर जो ऑफिसर्स होते हैं, जो बड़े पोस्ट में होते हैं, उनके लिए हम मे का प्रयोग करते हैं। चूँकि यहाँ पर पापा है तो मे का ही यूज करेंगे, तो यहाँ पर मे हो जाएगा। पापा, may I take the magazine section of the newspaper. Student to a teacher, student जो है शिक्षक से कहता है dash I close the window. तो यहाँ पर भी टीचर से अनुमति मांग रहे हैं तो कैन का भी यूज कर सकते हैं और यहाँ पर भी मे का यूज कर सकते हैं। May I close the window, the noise is disturbing me. क्या मैं खिड़की बंद कर सकता हूँ, आवाज़ से मुझे परेशानी हो रही है। तो टीचर ने कहा yes you may, yes you can. Customer to a sales girl, customer जो है सेल्स गर्ल से कहता है dash I try this dress on, क्या मैं यह ड्रेस पहनकर देख सकता हूँ? तो यहाँ पर आप कैन का यूज कर सकते हैं। Can I try this dress on. Sales girl कहती है ऑफ कोर्स यू कैन, हाँ आप कर सकते हैं। This is a strictly private place, यह एक स्ट्रिक्टली प्राइवेट प्लेस है और यहाँ पर आप फोटोग्राफ्स नहीं खींच सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यू कांट या you can not take photographs. और जहाँ पर नॉट अलाउड टू का यूज करते हैं वहाँ पर आप कैन नॉट का यूज कर सकते हैं। जैसे you are not allowed to take photographs, you can't take photographs. Riya at the reception of a bank, Riya एक बैंक में जाती है और वहाँ रिसेप्शनिस्ट से बोलती है dash I talk to the manager for a while. तो यहाँ पर वो परमिशन मांग रही है तो मैं यूज कर सकते हैं। May I talk to the manager for a while, कुछ समय के लिए मैं मैनेजर से बात कर सकती हूँ। तो रिसेप्शनिस्ट कहती है यस यू मे।
यस you can भी यूज कर सकते हैं। Vikram to a friend, Vikram अपने दोस्त से कहता है, you dash keep this pen, तो you can keep this pen, तुम इस कलम को रख सकते हो। I have others, मेरे पास दूसरा है। Dash we leave our bags at the reception, क्या मैं स्वागत कक्ष यानी रिसेप्शन में अपना बैग छोड़ सकता हूँ? तो यहाँ उस व्यक्ति को हम नहीं जानते हैं कौन है नहीं है, किससे हम बातें करें, कैन का यूज आप कर सकते हैं। Can we leave our bags at the reception? Yes you can, हाँ आप रख सकते हो, छोड़ सकते हो। On Saturdays we go, we dash go to school in an informal dress, हम सैटरडे को इनफॉर्मल ड्रेस में स्कूल जा सकते हैं। We can go to school in an informal dress. My friend asked me, मेरे दोस्त ने मुझसे पूछा, if she could use my camera. Could क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पास्ट है, आस्क्ड है, तो इफ़ के बाद भी यहाँ पर कैन का पास्ट could he use होगा, और क्योंकि पास्ट में ऊपर ऑप्शन में सिर्फ कुड है। You dash use calculators, you can use calculators, आप कैलकुलेटर का यूज कर सकते हैं, बट not cell phones, लेकिन सेल फोन का यूज नहीं कर सकते। In fact you can't carry cell phones into the examination hall, यहाँ तक कि आप सेल फोन्स को एग्जामिनेशन हॉल तक में भी नहीं ले जा सकते हैं। In fact you can't carry cell phones into the examination hall. उम्मीद करता हूँ कि आज का लेसन आप लोगों को बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा, और इस वीडियो के साथ ही अब हम लोग Translation की तरफ आगे बढ़ते हैं। हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को Had Better का यूज बताने जा रहा हूं, तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Had Better, हैड यू तो पास्ट को दिखाता है, लेकिन भविष्य को दिखाने के लिए भी हैड का यूज होता है और किस तरह से होता है मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा एग्जाम्पल के माध्यम से, तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तुम्हारा अब यहाँ से जाना ठीक रहेगा, you had better go from here. तो यहाँ पर सबसे पहले तुम्हारा का लिखेंगे यू, यू लिखने के बाद यहाँ पर लगाएंगे had, you had better go from here, you had better go from here. Better के बाद टू गो नहीं लगाना है, यानी कि बेटर के बाद डायरेक्टली वर्ब को लिखना है। तुम्हारा उसे फ़ोन करना ज़्यादा ठीक रहेगा, तो तुम्हारा का क्या लिखेंगे, यू, यू के बाद क्या लगा देंगे, Had Better. अब फ़ोन करना का क्या होता है, इसके बाद तो वर्ब लिखना है, तो फ़ोन करना का रिंग भी होता है। You had better ring him, उसे का लिख देंगे हिम। हमारा उसकी अनुमति लेना ज़्यादा ठीक रहेगा, तो हमारा का क्या लिखेंगे, we, we had better Take his permission. देखिए कितना आसान लग रहा होगा आप लोगों को। आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना अच्छा रहेगा, तो आपको का क्या लिखेंगे, यू, यू के बाद क्या लगा देंगे, had better. You had better subscribe to my channel. तुम्हारा उसे यह ना बताना अधिक अच्छा होगा। पहली बार इसमें नेगेटिव है, नेगेटिव सेंटेंस है, नेगेटिव वर्ड ना है, तो तुम्हारा उसे यह ना बताना अधिक अच्छा होगा। तुम्हारा का लिखेंगे यू, you had better, इसके बाद लगा देंगे not, you had better not tell him about this. अच्छा होगा तुम उससे ना मिलो। इस तरह के सेंटेंस में भी आप हैड का यूज कर सकते हैं। तो तुम यहाँ पर सब्जेक्ट है, यू हो जाएगा, you had better, you had better not meet him, you had better not meet him. अच्छा रहेगा अब तुम सो जाओ, तो यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं you had better sleep now. अच्छा होगा हम अपने रिश्ते के बारे में अपने माता-पिता को बता दें, तो यहाँ पर सब्जेक्ट हम है तो वी लिखेंगे, वी हैड बेटर, इसके बाद वर्ब आएगा, बताना का टेल होता है, we had better tell our parents के बारे में, अबाउट आवर रिलेशनशिप। उसे डॉक्टर की सलाह लेना ज़्यादा ठीक रहेगा, ही हैड बेटर, फिर वर्ब लिखना है टेक, डॉक्टर का के लिए एपोस्ट्रोफी कोमा देकर एस लिख देंगे, डॉक्टर्स एडवाइस। तुम्हारा इस वीडियो को शेयर करना ज़्यादा ठीक रहेगा, you had better share this video. और आप लोगों को इस वीडियो को लाइक करना भी अच्छा रहेगा, you had better like this video. दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने आप लोगों को बताने का प्रयास किया है। और इसी तरह से इंग्लिश सीखने के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल All Round Knowledge को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day. और दूसरे सभी videos को देखना ना भूलें।